नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
अमित शाह ने Hemant सरकार को बदलने का बीजेपी को दिलाया संकल्प। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने शनिवार को चाईबासा में Hemant सोरेन सरकार के भ्रष्टाचार पर जमकर हमला बोला। साथ ही Jharkhand में लगातार हो रही घुसपैठी के लिए भी Jharkhand मुक्ति मोर्चा के नेता को आड़े हाथे लिया। उन्होंने भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं को संकल्प दिलाया है कि वे इस भ्रष्ट सरकार को आगामी चुनाव में सत्ता से बेदखल करेंगे। अमित शाह ने पश्चिमी सिंहभूम के जिला मुख्यालय चाईबासा में आयोजित भाजपा के विजय संकल्प महारैली को संबोधित करते हुए Jharkhand की महागठबंधन की सरकार की जमकर आलोचना की। अमित शाह ने कहा, Hemant भाई, चाईबासा की आवाज़ सुनिए। जब आप चुनाव के मैदान में आएंगे तो आपको पता चल जाएगा, आपने आदिवासियों के लिए कुछ नहीं किया, सिर्फ भ्रष्टाचार किया है। उन्नीस सौ बत्तीस खतियान लागू कर Jharkhand को दो भाग में बांट रही राज्य सरकार। Jharkhand में उन्नीस सौ बत्तीस का खतियान लागू कर राज्य सरकार Jharkhand को दो भागों में बांटने का प्रयास कर रही है। Jharkhand के मुख्यमंत्री भले ही जनजाति से आते हो, लेकिन आदिवासी विरोधी हैं। यह बातें गृह मंत्री अमित शाह ने टाटा कॉलेज मैदान में शनिवार को आयोजित भाजपा के विजय संकल्प महारैली कार्यक्रम में कही। उन्होंने कहा है कि राज्य में आदिवासी सरकार ही लूट रही है, आदिवासी के नाम पर जमीन बेची जा रही है। उन्होंने पूर्व मुख्यमंत्री मधु कोड़ा के उन्नीस सौ चौंसठ बंदोबस्ती को कोल्हान में लागू करने संबंधित बयान का समर्थन करते हुए कहा है कि राज्य के कोल्हान में उन्नीस सौ चौंसठ में बंदोबस्ती हुई है, उस खतियान को भी लागू करना चाहिए। राज्य सरकार डीएमएफटी फंड का दुरुपयोग कर रही है, जनजाति के लिए जो विकास फंड जारी किया गया है उसका सही उपयोग नहीं कर पा रही है। अमित शाह ने भगवान बिरसा मुंडा को नमन कर अपना संबोधन शुरू किया। कोर्ट फीस को लेकर दूसरे दिन भी वकीलों का प्रदर्शन। राज्य भर के वकीलों का कार्य बहिष्कार दूसरे दिन भी जारी है। बता दें, Jharkhand में कोर्ट फीस वृद्धि का निर्णय वापस लेने की मांग को लेकर वकीलों ने शनिवार को भी कार्य बहिष्कार किया। स्टेट बार काउंसिल के निर्देश पर पूरे राज्य के वकीलों का कार्य बहिष्कार शनिवार को भी जारी है। Jharkhand हाई कोर्ट और रांची सिविल कोर्ट के वकीलों ने भी काउंसिल के निर्देश का पालन करते हुए खुद को न्यायिक कार्यों से दूर रखा, जिसका असर न्यायिक कार्यों के निष्पादन पर साफ देखने को मिला है। दस जवानों की हत्या करने वाला 18 लाख के इनामी नक्सली से पूछताछ। बिहार Jharkhand का मोस्ट वांटेड 18 लाख का इनामी रीजनल कमांडर बीना यादव समेत तीन नक्सलियों से एनआईए पूछताछ कर रही है। बीना यादव पर 10 जवानों की हत्या करने का आरोप है। बता दें, एनआईए जिन नक्सलियों से पूछताछ कर रही है उनमें बीना यादव उर्फ मुराद जी, नवल भुइयां और जिलेबिया यादव शामिल हैं। बता दें कि 23 सितंबर 2022 को माओवादियों के खिलाफ चलाए जा रहे अभियान के तहत बिहार के औरंगाबाद और Jharkhand के पलामू पुलिस ने संयुक्त ऑपरेशन कर गिरफ्तार किया था। इनकी निशानदेही पर 20 लाख की नकद भी बरामद की गई थी। गिरफ्तार तीनों नक्सलियों के खिलाफ दोनों राज्यों के विभिन्न थानों में मामले दर्ज हैं।
सीएम हाउस में जुटने लगे अधिवक्ता। cm Hemant सोरेन ने महाअधिवक्ता को लेकर सीएम हाउस बुलाया है। महाधिवक्ता राजीव रंजन सीएम हाउस पहुँच चुके हैं। Jharkhand में अधिवक्ताओं की हड़ताल को लेकर बैठक चल रही है। बता दें, Jharkhand में कोर्ट फीस वृद्धि का विवाद गहराने के बाद cm Hemant सोरेन ने महाअधिवक्ता को लेकर सीएम आवास बुलाया। महाधिवक्ता राजीव रंजन सीएम हाउस पहुँच चुके हैं। Jharkhand में अधिवक्ताओं की हड़ताल को लेकर बैठक चल रही है। बता दें कि इसी मुद्दे को लेकर प्रदेश में अधिवक्ता हड़ताल पर हैं। अधिवक्ता भी धीरे धीरे सीएम आवास पहुँच रहे हैं। इससे पहले Jharkhand राज्य बार काउंसिल ने यह फैसला लिया था कि मुख्यमंत्री आवास पर होने वाली बैठक से Jharkhand राज्य बार काउंसिल का कोई संबंध नहीं है और न ही काउंसिल का कोई सदस्य इसमें भाग लेगा। अमित शाह नहीं माने, नहीं तो चली जाती Hemant सरकार। चाईबासा से 2024 की राजनीतिक चौसर बिछाने पहुँचे भाजपा के चाणक्य और केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने भरे मंच से कह दिया है कि Jharkhand भाजपा के नेता मुझसे कह रहे थे कि Hemant सरकार को बदल दीजिए, लेकिन मैंने मना कर दिया और कह दिया कि मैं Jharkhand की सरकार क्यों बदलूं, जनता ही Jharkhand की सरकार बदल देगी। बता दें, चाईबासा से 2024 की राजनीतिक रणनीति की तैयारी के लिए केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह मंच पर पहुँचे तो Hemant सरकार की तमाम खामियों को गिना दिए। मंच के सामने खड़े लोगों को देख अमित शाह के खुशी का ठिकाना नहीं रहा। अमित शाह ने जब तैयारी करने वाले बीजेपी के लोगों से यह पूछा था कि कितने लोगों के लिए कुर्सियाँ लगाई गई है, उन्होंने कहा है कि बत्तीस हज़ार, लेकिन जब उन्होंने भीड़ देखी तो बहुत ज़्यादा थी और मन में जो भी बात थी वह जुबान पर आ गई। Jharkhand पुलिस को जल्द मिलेगी स्वास्थ्य सेवा की सुविधा। पुलिस के लिए अभी स्वास्थ्य सेवा की सुविधा नहीं है। पुलिस के लिए खुद की चिकित्सा व्यवस्था जल्द बहाल करने की दिशा में काम हो रहा है। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने ये बातें शुक्रवार को बोकारो में कही है। वे शहर के सेक्टर 12 स्थित जैप चार मैदान में आयोजित पालन परेड समारोह में बतौर मुख्य अतिथि संबोधित कर रहे थे। श्री सोरेन ने कहा है कि अगले दो साल में राज्य के सभी जैप मुख्यालय व पुलिस लाइन को अपग्रेड किया जाएगा। ट्रेनिंग कैंप व बैरक सभी जैप मुख्यालय व पुलिस केंद्र में परिसर, बैरक, पेयजल की व्यवस्था, मैदान की स्थिति में सुधार समेत अत्याधुनिक सुविधा बहाल की जाएगी। कार्डधारियों को निःशुल्क मिलेगा राशन। जन वितरण दुकानों से मिलने वाले प्रधानमंत्री गरीब कल्याण खाद्यान्न योजना का लाभ अब कार्डधारियों को नहीं मिलेगा। अब राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम के तहत ही उसे राशन मिलेगा। कार्डधारियों को इस योजना से प्रति यूनिट पाँच किलो अनाज एक रुपये किलो की दर से मिलता था, लेकिन अब उसे कोई राशि नहीं देना होगा। जनवरी माह से मिलने वाला राशन लोगों को निःशुल्क मिलेगा। इसके अंतर्गत अंत्योदय कार्डधारियों को पैंतीस किलो राशन मिलेगा। बता दें, दिसंबर माह के बाद प्रधानमंत्री गरीब खाद्यान्न योजना बंद कर दी गई है। जनवरी माह से खाद्य सुरक्षा अधिनियम के तहत मिलने वाला अनाज मुफ्त मिलेगा। अंत्योदय कार्डधारियों को पैंतीस तथा पीएच कार्ड होल्डरों को प्रति सदस्य पाँच किलो के हिसाब से अनाज मिलेगा, जिसमें चावल व गेहूँ शामिल रहेगा।
सिपाही बहाली मामले में सुप्रीम कोर्ट से सरकार और जेएसएससी को नोटिस। सुप्रीम कोर्ट ने वर्ष 2015 में शुरू हुई सिपाही बहाली में रिक्त रह गई सीटों पर नियुक्ति के मामले में दायर स्पेशल लीव पिटीशन पर सुनवाई करते हुए Jharkhand सरकार और जेएसएससी को नोटिस जारी किया है। कोर्ट ने पूछा है कि क्षैतिज आरक्षण से संबंधित रिक्त रह गई सीटों पर नियुक्ति क्यों नहीं की गई, क्यों नहीं एसएलपी को स्वीकार किया जाए। जस्टिस अनिरुद्ध बोस व जस्टिस सुधांशु धुलिया की खंडपीठ में मामले की सुनवाई हुई है। बता दें, Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग ने वर्ष 2015 में सिपाहियों के लिए बहत्तर सौ बहत्तर पदों पर नियुक्ति के लिए चयन प्रक्रिया शुरू की थी, जिसमें अड़तालीस सौ बयालीस पदों पर नियुक्ति की गई। वहीं चौबीस सौ तीस पद खाली रह गए थे। ये सभी पद क्षैतिज आरक्षण के तहत महिलाओं के लिए रिजर्व थे। मिसिर बेसरा व अनल दा दस्ते के शीर्ष नक्सली कर सकते हैं सरेंडर। भाकपा माओवादी की सेंट्रल कमेटी के शीर्ष नक्सलियों के दस्ते के पांच नक्सली जल्द ही सरेंडर कर सकते हैं। इनमें पारसनाथ इलाके के प्रमुख नक्सली अजय महतो के दस्ते के एक, सेंट्रल कमेटी के सदस्य अनल के दस्ते के एक, सेंट्रल कमेटी के सदस्य मिसिर बेसरा के दस्ते से एक और बूढ़ा पहाड़ से भागने वाले दो नक्सली शामिल हैं। सरेंडर करने वाले नक्सलियों में से दो पुलिस के पास पहुंच चुके हैं। वहीं पुलिस अधिकारी इन नक्सलियों पर दर्ज केस और संगठन में शामिल अन्य नक्सलियों की जानकारी जुटा रहे हैं। 10 जनवरी को देश भर के आदिवासी पहुंचेंगे पारसनाथ। Jharkhand बचाओ मोर्चा के संयोजक सह इंटरनेशनल संताल काउंसिल के कार्यकारी अध्यक्ष नरेश मुर्मू ने कहा है कि पारसनाथ मामले में राज्य और केंद्र सरकार दोनों के निर्णय गलत हैं। पारसनाथ आदिवासियों का मरांग बुरु है और वहां के जाहेर थान में लोग सदियों से पूजा अर्चना करते आते हैं। यह संताल समुदाय का सबसे पुराना पूजा स्थल है, इसलिए केंद्र व राज्य सरकार को आदिवासियों के संवैधानिक अधिकारों को नज़र में रखते हुए विचार करना चाहिए। वे पुराने विधानसभा सभागार में पत्रकारों से बात कर रहे थे। झामुमो विधायक लोबिन हेम्ब्रम ने कार्यक्रमों की घोषणा करते हुए कहा है कि अपनी धरोहर को बचाने के लिए आदिवासी आर पार की लड़ाई के लिए तैयार हैं। 10 जनवरी को पारसनाथ में पूरे देश भर के आदिवासी जुटेंगे और बड़ी सभा की जाएगी। अयोध्या में श्री राम लला का होगा भव्य स्वागत। अयोध्या में अगले वर्ष जिस दिन श्री राम लला गर्भगृह में विराजमान होंगे, उस दिन पूरे देश में पौधारोपण भी विश्व रिकॉर्ड बनेगा। बता दें, रामलला के मंदिर में स्थापित होने के स्वर्णिम पल को चिर स्मरणीय बनाने के लिए देशवासी पूजा पाठ के साथ मानव कल्याण के लिए पौधे लगाकर अपने हर्ष और आनंद को अभिव्यक्त करेंगे। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की पर्यावरण संरक्षण गतिविधि के आह्वान पर देश भर में इसके लिए अभियान चलेगा। एक पेड़ देश के नाम इस अभियान की शुरुआत 12 जनवरी को होगी।
अमित शाह ने कहा 2024 में खिलेगा कमल। अमित शाह ने कई लंबी योजना और केंद्र सरकार के काम गिनाए हैं। जनसभा में अमित शाह ने देवघर में एयरपोर्ट और एम्स सहित केंद्र सरकार की कई योजनाओं को गिनाते हुए कहा है कि हेमंत जी, हमारे पास तो गिनाने के लिए अनगिनत काम है, लेकिन आपने तो सिर्फ भ्रष्टाचार किया है। शाह ने कहा है कि फसल बीमा योजना चौवालीस लाख, उज्ज्वला योजना तैंतीस लाख, पीएम किसान योजना सत्ताईस लाख, चालीस लाख शौचालय स्वच्छ भारत अभियान के तहत दिया है। बाबा की नगरी देवघर में एम्स का निर्माण शुरू किया है। उन्होंने कहा है कि देवघर, जमशेदपुर, dumka और बोकारो में एयरपोर्ट का निर्माण शुरू हुआ है। इसके साथ टाटा नगर के धालभूमगढ़ में भी एयरपोर्ट बन रहा है। धन्यवाद।
यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.